Hello students, RCA Education of Online Class में आपका स्वागत है प्रिविध्यारतियूं। आज की क्लास में क्रसी रसाइन का लेशन नमबर 6 आमले अता लवट रवायत मरदाएं डिसकस कर रहे हैं। जिसमें आमले मरदा बनने के कारण टोपिक अपन बात करेंगें इसका बी पार्ट। पतल टोपिक में टोटल पांच कारण थे। उन पांच कारणों में से अपने तीन कारण पिछली क्लास में पढ़ लिए और बच्चे वे दो कारण अपन आज पढ़ें। उन में से जो आज की क्लास का पहला कारण है वो है अमले उर्रकों का लगातार प्रियोग। अमले उर्वों का लगातार प्रियोग करने से क्या होता है मृदा अमले हो जाती है अब देखो सामनेत अपन जो उर्ववक काम में लेते हैं कों से हैं यूरिया, अमोनियम सल्फेट और अमोनियम नाइटरेट ये उर्ववक अपन सामनेत फसलों की उत्पादन हेत्व काम में लेते हैं तो ये यूरिया, अमोनियम सल्फेट, अमोनियम नाइटरेट किस तरह से विगटित होकर मृदा को अमले बनाते हैं इसको अपन रासाइनिक अभी क्रियाओं के द्वारा समझेंगा ये आपका टोपिक इंपोटेंट है और यहां से क्यूशन आपका बना है किस तरह से अमले उर्वकों का लगातार प्रियोग करने से मृदा अमले हो जाती है रासाइनिक अभी क्रियाओं के द्वारा समझाईगे पिल्कुल ज्यान से समझेगा बहुत तीजी रासा है नोग्य कुरियाओं हैं तीनों में आपको तीन अभी क्रियाओं को स्टीशनिप देखो कैसे मिलेगी देखो आप एक-एक की बात करते है अपने दियान दीजिएगा यह अपने ले लिया कौन सा यूरिया यह ले लिया अपने अमोनियम सल्फेट यह अपने पास में यूरिया यूरिय का सुत्र कहाएब अएनस-2 चीओ एनस-2 लियर अपने लिया अमोनियम सल्फेट इसके बात कर लिया अमोनियम सल्फेट इसका सुत्र होता है इनस-4 का होल्ट्वाइस फिललिया अपने अमोनियम नाइट्रेट फिललिया अमोनियम नाइट्रेट Ns4 N03 Ns4 N03 अब देग ज़े यूरिया में सबसे पहले क्या होगा Ns2 Co Ns2 क्या है ये यूरिया क्लियर इस यूरिया का जल के साथ क्रिया करेगा जल के साथ क्रिया करेगा रसाइनिक संभी करेगा इस यूरिया को अपन फसल में देंगे तो वो जल से क्रिया करेगा अमोनियम कार्वोनेट क्या बनाएगा अमोनियम कार्वोनेट और अमोनियम कार्वोनेट देखो क्या करेगा यह अमोनियम कार्वोनेट टूटेगा और क्या देगा आपनको N-S3 Ammonium क्या देगा Ammonium Plus CO2 क्या देगा CO2 Plus H2 Clear इदे को क्या लिया आपने Ammonium Carbonate का क्या हुआ Vigetan हुआ क्या मिला आपनको Ammonium क्या मिला Ammonium CO2 और S2 Clear अब ये Ammonium किसे के साथ क्या करेगी ज्यान दो इदर ये Ammonium क्या करेगी जल के साथ इसके साथ में जल के साथ में और यहां बनाएगी आपके N-S4-O-H क्या बनेगा N-S4-O-H राइट अब ये N-S4-O-H टूटेगा क्या मिलेगा आपनको N-S4-O-H क्या मिलेगा N-S4-O-H इसका मतलब क्या हुआ देखो वेटा द्यान से समझो कि यूरिया ने जलसे क्या की क्या बनाया Ammonium कार्बोनेट Ammonium कार्बोनेट टूटा क्या बनाया Ammonia Ammonia ने जलसे क्या की क्या बनाया Ammonium Hydroxide क्या बना Ammonium Hydroxide और ammonium hydroxide टूड़े क्या बना रहा है ammonium iron क्या बना रहा है ammonium iron तो अब यह जो अभी के लिया हुई है यह पर्टिकुलर की यूरिया की यूरिया ने विगटित होकर क्या दे दिये ammonium iron अब किस तरह से ammonium iron अमलता उत्पन करते हैं वो सभी करने अभी और पढ़ी है तो देखो विटा यहां से मैं चलता हूं इदर अभी इसकी बात में बात करेंगे यह ammonium iron गान देने विटा यह ammonium iron वाई मंडल यह oxygen से क्या है यह ammonium iron क्लियर किसे वाई मंडल यह oxygen से क्रिया करते हैं क्रिया करके क्या बनाएंगे देखो क्रिया करके बनाते हैं hno2 plus h2 plus यह बनेंगे h plus इसको बोलेंगे नवजात अमलिये hydrogen यह बोलेंगे 8 होगे दो यहां पे 2 यहां पे 4 चलो यहां पे दो ले लेते हैं वोज़ोंी 4 बोच्छे यह 3 होगे 8 अब कितने होए वोज़ोंी 4 बोच्छे और 2 होगी बैलेंस नवजात अमलिये hydrogen क्लियर और नवजात अमलिये hydrogen जान दो यह आपके पास में क्या है इसको क्या बोलते हैं म्रदा संकीन क्या बोलते हैं म्रदा संकीन इस पर कुन से आइन लगे वे हैं केल सियमा लगे वे अब यहां से अब यह करेंगे करेंगे तो अपने पास क्या बने गाव आउगे क्ले और आपके एच प्लस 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 यह का यह प्लस्टू क्या हो गया बहार हो गया इसका मनलाव इस अमले हाइड्रोजन आइन ने मृदा क्ले की सतर से केल्सियम आइन बुक्या कर दिया विस्तापित कर दिया अब यहां पर यह जो आपका यह एक लेगा देखो विटा जान दो कि यह क्ले की उपर क्या लगा हुआ है इसकी वाता वाद में करेंगे यहां पर क्या लगा अपने एसे नो फूल प्लस उतूर यह क्या होई देखो जैसे गले इसकी उपर क्या आगे एच प्लस यह क्या आगे एच प्लस प्लस सीय ए नो त्री का होड़ ट्वाइस यह ले लो और यह किसके दोरा निक्सालन के दोरा क्या हो जाता है गुलन सी लोगा निक्सालन से गुलन सी लोगा गुलन यह कंप्लीट अभी क्रिया हो गया हुआ कि कि एच और यह सफस्थ्ता भिए और यह नाइटडर तेस्थक्रस और बी कालश्यिक कि माणिक करता है परतिस्ता फीन और क्या बनाता है पनको गुलन-सीयल के ऑलिस्यों नाइट्रेट योगी तो निक्साड़न के द्वार्ए बहारा हुज जाता है इसका मतलब पास में देखो समीकर नंबर एक समीकर नंबर ऑद्व हो यह तीनों में पूबन है यह तीनों में पूबन है यह खिए आपको एक बारिया करनी तो यूर्य का विगटनता जिस्सि आमेश्च प्लस दिया स्टेश्टस ने क्या किया केयल से माइन को बार किया साथ में क्या मुंता है न्यटर संग जो एच प्रशा प्रशार्विट कर लेका कि इसकी यह विल्टा यूरील अब देखाल बात करते हैं प्रस्की ऐसकी बात करते हैं अमोनियम अको जाना दो तो अमोनियम सर्पेटिया सुद्र लिख लिखता है आपको NS4 का होल ट्वाइड SO4 किस्से कि रहा करेगा यह क्ले इस पर कौन साइन है CA प्लस ट्वाइड उन साइन है CA प्लस ट्वाइड तो देखो क्या बनेगा यह अपने पास में क्ले है इसके उपर कौन साइन अजाएगा NS4 प्लस ट्वाइड क्या गया और यह बन गया अपने पास में CA SO4 जो क्या है बुलंद सील है अब आगे अगर अपने पास में यह इसके साथ कंप्लेट यह को ना गया अमोने माइन से क्या उनेंगे नवजाट हाइड्रोजेन और नैट्रस अमल जो इस तरह से केल्स ऺायम पेगर देते हैं परति इस्ताफित कर देते हैं जिससे क्या बढ़ जाती हैम अम्निता बढ़ जाती है Dear डूसरा देखो आप ध्यान से जिसवा कून सा आए अम्मोनियम नाइट का कि अनुजरीक सिक्रेंगे का अब आमोनियम नाइट के देखो इधर आपने अफ़निय कि अपरियर करेगा यह अपने यह मरदा संकीन क्या हुआ regard संकीन दोवाजे दोले सकते हैं रही हो तो यहां गया अफने पर अपने और यहां बनेगे आपने पास में CA NO3 का ओल्टवाइज क्या बोलेंगे इसको गुलन सी अब इससे भी क्या हुआ मरजा की सब्सक्राइब कौन से आएना आगे देखो जान से अमोनियमाइन और अमोनियमाइन क्या अब इस तरह से आपके जो युप उन से नसे उनका प्रियोग लगातार करने से मरदा अम्ले हो जाती है इसमें इस तरह की कासायनी के विक्रियें लास्ट आपकी जिवान स söz significance जीविक क्या इसकी बात करें गैंब पन对 इस शुक्ष्म जैविक क्या है सेम वोई जिवास्पदात वाले विक्रियाजेगी उसमें लगातार क्या होते हैं विगटन से अमल बनते हैं क्या बनते हैं अमल बनते हैं और वो अमल लगातार भास्मिक आइनों को परतिस्ताफित करते रहते हैं जिससे भास्मिक आइन की कम्य हो जाती है और अमले आइनों क में आपको यह अम लिए उड़ों का लगातार प्रियोग किस पर कार होता है रासा इने प्रिया कैसे होती है यह आपको समझना बहुत इंपोर्टेंट है यह क्यूशन मैंता है आज के लिए इतना ही उमिद करता हूँ कि यह वीडियो आपको समझ मैं होगा वीडियो को आप लाइक कीजिए सेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए ठेंक्यू स्टुडेंट